Hello guys, welcome back to ComicHind. हम आ चुके हैं The Amazing Spider Man के सिक्स्थ पार्ट में। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी के लिए पीटर पार्कर के साथ सब कुछ नॉर्मल हो गया है। वो स्पाइडरमैन से स्प्लिट हो गया था एक लैब एक्सीडेंट में और अभी वो एक हो चुके हैं। उसका मेरी जेन के साथ भी पैचअप हो गया है और वो दोनों काफी खुश हैं। बट अभी भी किंग पिन न्यूयॉर्क का मेयर है और क्रेवन द हंटर कुछ अजीब कर रहा है ब्लैक एंट और टास्क मास्टर की मदद से, और उसका मकसद बस स्पाइडरमैन को हंट करना नहीं है। तो यहाँ हम देखते हैं एक गाड़ी वाला काफी तेज गाड़ी चलाता है। वो अपनी गन निकालता है और किसी पे गोलियां चला देता है। अभी उससे कोई कहता है तुम बैड बॉय हो डगी, अंकल वल्चर को तुम्हारे साथ बात करनी है, और वो डगी को गाड़ी से उठा लेता है। वो कहता है वेट, मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ। तो वल्चर कहता है तुम्हें क्या लगा तुम अपने बॉस से कुछ चुरा सकते हो, मैंने तुम्हारे लिए कितना कुछ किया था, बट तुम्हें ये ध्यान रखना चाहिए था कि मेरी निगाह तुम पे है। अभी वल्चर को किसी की आवाज आती है जो कहता है प्लीज हमें मत मारो। तो वो कहता है ये कौन है? तो उसे जवाब मिलता है मैं बारबेक्यू सॉस हूँ जो इसकी टी शर्ट पे लगा है। इससे तुम्हें ये तो पता लगता होगा कि ये अपने कपड़े नहीं धोता, इसीलिए मैं जिंदा हो गया, बट हमने इसको कहा था कि पैसे मत चुराओ। तो वल्चर कहता है बहुत हो गया, मुझे नहीं पता ये क्या है, बट मुझसे धोखा किया है तो तुम्हें सजाए मौत मिलेगी। अभी हम देखते हैं कि उसकी टी शर्ट पे जो होता है वो होता है ब्लैक एंट, और वो उसको मुक्का जड़ देता है। अभी उसका साथी टास्क मास्टर भी आ जाता है जो कि उसको नीचे गिरा देता है। वो ब्लैक एंट से कहता है मैंने कहा था ना तुम्हारा जोक बढ़िया नहीं है, किसी को हंसी नहीं आई। तो ब्लैक एंट कहता है चलो इससे तुम्हें टाइम तो मिल गया उसे पकड़ने का, वो भी कितनी आसानी से, बट हम डगी को नहीं बचा पाए, उसकी भी सॉस बन गई होगी। तो टास्क मास्टर कहता है आज तो हम जश्न मनाएंगे, क्लाइंट हमें इसके लिए काफी पैसे देने वाला है। तो ब्लैक एंट कहता है मुझसे भी वेट नहीं हो रही कि नेक्स्ट कौन होने वाला है। तो यहाँ हम देखते हैं कि पीटर और मेरी जेन का रोमांटिक सीन चल रहा है। जेन कहती है तुम कहीं खोए लगते हो, क्या बात हो गई? तो पीटर कहता है ऐसा नहीं है, मुझे कुछ लग रहा है जैसे कोई हमें देख रहा हो, और ये है फ्रेड। वो कहता है हाय पीट, मैंने तो तुम्हें नोटिस ही नहीं किया। तो पीटर हमें बताता है सड़कों पे काफी विलन्स हो सकते हैं, बट मेरा तो रूममेट ही एक सुपर विलन है जिसको बूमरैंग के नाम से जाना जाता है। इससे पहले वो एक बेसबॉल प्लेयर था। कुछ टाइम पहले इसने एक म्यूजियम में चोरी की थी, तो मैंने इसका पीछा किया था, बट किंग पिन भी इसके पीछे पड़ा हुआ था जो कि अभी न्यूयॉर्क का मेयर है। जो भी बूमरैंग ने लिया था वो किंग पिन को चाहिए। उस टाइम तो ये वहां से भाग गया, बट एक घंटे बाद ये मेरे नए अपार्टमेंट में आ गया मेरा रूममेट बनने के लिए। हाँ मुझे नहीं पता ये मेरे साथ ही क्यों होता है। अभी तुम सोचोगे कि मैंने इसको अरेस्ट क्यों नहीं करवाया या इसको पंच क्यों नहीं किया, क्योंकि ये इतना सिंपल नहीं है।
देखो, कुछ टाइम पहले हाइड्रा ने यूनाइटेड स्टेट पे कब्जा कर लिया था। मुझसे मत पूछना कि कैसे, क्योंकि मैं यहाँ नहीं था, मैं तब यूरोप में था। तो फ्रेड ने इसका फायदा उठाया और खुद को बिग बॉस बना लिया, जो ब्लैक मार्केट चलाता था और वो कुछ कीमत लेके फेवर भी करता था। उसके ये फेवर गुड गाइस के काम भी आए, जो उस टाइम इलीगल फ्रीडम फाइटर थे। तो जब हाइड्रा को उखाड़ फेंका गया तो उसने जो लोगों पे एहसान किए था उसका फायदा उठाया और उसने जो भी क्राइम किए थे उसकी उसको माफी मिल गई। यहाँ तक कि किंग पिन भी उसको बचा लेता है। मैं तुम्हें बता रहा हूँ, ये बंदा किसी भी चीज से बच निकलता है और पता नहीं कैसे मैं ही बैड गाय बन जाता हूँ। तो पीट उससे कहता है तुम यहाँ कैसे? तो जेन कहती है ये तुम्हारा नया रूममेट है ना? तो फ्रेड कहता है मुझे पता है तुम कौन हो, मैंने तुम्हारी फोटोज देखी हैं। तो पीट कहता है तुमने मेरा आंसर नहीं दिया, तुम यहाँ क्यों हो? तो वो कहता है आज मेरा दिन था ना सफाई करने का। तो पीट कहता है तुम जब से यहाँ आए हो तुमने एक दिन भी सफाई नहीं की। तो वो कहता है हाँ मैं सीख रहा हूँ। तो पीटर बताता है तो देखा तुमने जो मैंने कहा था, बट मुझे इतना पता है ये बंदा कुछ करने वाला है, तो जब तक ये आजाद है मैं इस पे निगाह रखने वाला हूँ, मैं इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाला हूँ। इसको अपना रंग दिखाने में ज्यादा टाइम नहीं लगा। मैंने इस पे जो ट्रेसर लगाया था वो वेयर हाउस में पहुंचा, जो कि काफी टाइम से खाली है। तो वो देखता है कि वो वहाँ पे कुछ लोगों के साथ बैठा होता है। तो वो यहाँ पे मौज मस्ती कर रहे हैं और आपस में गेम खेल रहे हैं। उसके साथ होते हैं शॉकर और स्पीड डेमन। उन दोनों में लड़ाई हो जाती है। शॉकर कहता है ये अपनी स्पीड की पावर का यूज करते हुए मेरे पत्ते देख लेता है। अभी वहाँ पे आती है बीटल और उसके साथ होता है ओवरड्राइव। वो शॉकर को कहती है तुम इन लोगों का विश्वास मत करना। तो बूमरैंग कहता है तुम टाइम पे क्यों नहीं आए और विश्वास की बात तो मत करो। तो ओवरड्राइव कहता है सॉरी हम कहीं फंस गए थे, तो मैं सोच रहा था क्या तुम लोग नेक्स्ट वीक। तभी बूमरैंग उसको टोक देता है। वो कहता है यहाँ पे बिजनेस की बातें नहीं होंगी, तुम लोग नियम जानते हो ना। तो बीटल कहती है हाँ माफ करना हम भूल गए। तो स्पीड डेमन कहता है नियमों का मजाक मत उड़ाओ, तुम्हें याद है ना जब ये नहीं थे तो क्या हुआ था? तो बीटल कहती है हाँ, बूमरैंग और शॉकर को जाना पड़ा था कपल थेरेपी के लिए। तो बूमरैंग कहता है वो पहले की बातें हैं, अभी तो हम गैंग है ना। हाँ काम करने वाली गैंग नहीं, हैंग आउट करने वाली, तुम लोग बेस्ट हो, चलो पत्ते खेलते हैं। तो यहाँ पे वो पत्ते खेलते हैं और पार्टी करते हैं। तो यहाँ पे शॉकर मजाक करते हुए कहता है कि बूमरैंग का तो एक प्लान है स्पाइडरमैन को मारने का, जो हमें ये नहीं बताने वाला। तो वो कहता है हाँ प्लान तो है और एक दिन मैं उसको खत्म करूंगा। और वो सभी लोग हंस पड़ते हैं। वो कहता है चलो गेम खेलते हैं। तो स्पाइडी कहता है देखा कुछ चेंज नहीं हुआ, बस इसने हेयर कट चेंज किया है। मुश्किल तो ये है कोई भी मेरा विश्वास नहीं करता, यहाँ तक कि मेरा दोस्त रैंडी भी नहीं। तो यहाँ पे वो अपने दोस्त रैंडी को बताता है। तो वो पीटर को कहता है कि तुम्हें फ्रेड के साथ इशू क्या है, उसके पास बेसबॉल की कहानियां होती हैं और सुपर विलेन की भी, जो कि पार्टीज में काफी हिट है। तो पीटर कहता है तुम कीवर्ड से थोड़ा सा फिसल गए रैंडी, सुपर विलेन। तो रैंडी कहता है वो सुधर चुका है अभी, अवेंजर टीम के आधे लोग पहले बैड गाइज ही होते थे ना। कम ऑन पीटर, वो एक वॉर हीरो है, वो सही होना चाहता है, हमें उसे चांस देना चाहिए। तो पीटर कहता है मैं समझ गया रैंडी, तुम एक सोशल वर्कर होना, तुम सेकंड चांस में विश्वास करते हो, मुझे भी है, बट विश्वास करो ये जल्दी ही क्राइम की दुनिया में जाने वाला है। पहले ही वो मेरे सारे टॉवल का यूज कर लेता है। तभी वहाँ पे फ्रेड आ जाता है। वो कहता है किसी ने टॉवल का कहा, क्योंकि जो बाथरूम में पड़े हैं ना वो काफी पुराने हो चुके हैं, तुम लोग ऐसे उदास क्यों हो? तो पीटर कहता है कुछ नहीं हुआ। तो फ्रेड कहता है मुझे वो टाइम याद आ गया जब मेरी स्पाइडरमैन के साथ खींचातानी हुई थी। तो रैंडी कहता है ये अच्छी होने वाली है कहानी। तो फ्रेड कहता है उस टाइम स्पाइडरमैन के पास कैप्टन यूनिवर्स की शक्तियां थी, इसकी वजह से उसे हराना और ज्यादा मुश्किल हो गया था। तो पीटर कहता है वेट अ सेकंड, उस टाइम स्पाइडरमैन के पास वो शक्तियां नहीं थी, वो तो कब की जा चुकी थी। तो वो कहता है तुम्हें कैसे पता? तो रैंडी कहता है पीट तुमने इसको बताया नहीं। तो वो उसको बताता है कि पीट स्पाइडरमैन का पर्सनल फोटोग्राफर रह चुका है, इसने तो अपने काम पे बुक भी पब्लिश करी है। तो पीटर कहता है हाँ मैं स्पाइडरमैन के मामले में एक्सपर्ट हूँ, कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि इतना तो स्पाइडरमैन भी खुद के बारे में नहीं जानता होगा जितना मैं जानता हूँ। तो फ्रेड कहता है पीटर तुम्हें मेरे साथ चलना होगा आज। तो एक घंटे बाद वो उसको कहीं ले जाता है। तो पीटर कहता है हम कहाँ पे हैं? तो बूमरैंग कहता है तुम चिंता मत करो, तुम्हें मुझ पे विश्वास है ना? तो पीटर कहता है नहीं बिल्कुल नहीं। तो वो कहता है मुझे पता है तुम मेरे बारे में क्या सोचते हो, बट वो पहले का टाइम था, मैंने उस सबको पीछे छोड़ दिया है। तो पीट कहता है तुमने अपना कॉस्ट्यूम क्यों पहना है? तो वो बताता है कि ये वहाँ का नियम है। तो पीट कहता है नियम किसके लिए? तो वो कहता है तुम उसको छोड़ो, तुम्हारे पास अभी भी काम नहीं है ना, तुम मुझ पे एक फेवर करो तो मैं तुम्हारा महीने का खर्चा भी उठा लूंगा। तो पीट कहता है ये कुछ इलीगल तो नहीं होगा ना? तो बूमरैंग कहता है नहीं, मैं तो बस तुम्हें अपने कुछ दोस्तों से मिलवाने वाला हूँ, ये सभी अच्छे लोग हैं। तो पीटर कहता है मुझे तो विश्वास नहीं होता कि ये मुझे यहाँ ले आया, यहाँ सभी मेरे जानी दुश्मन हैं जो यहाँ पे मौज मस्ती के लिए इकट्ठा होते हैं। इसको कहते हैं the bar with no name. कुछ तो ये भी कहते हैं कि इसको डेविल ने खुद बनाया था, लेकिन वो किससे मजाक कर रहे हैं। इसके काफी अप्स एंड डाउन्स रहे हैं। तो वहाँ सभी लोग बूमरैंग से पूछते हैं कि ये कौन है, तुम्हें पता है ना यहाँ पे सुपर विलेन ही अलाउड है। तो बूमरैंग कहता है ये मेरा बडी है और ये एक सुपर विलेन है, इसको कहा जाता है दी लायर। इसके पास शक्तियां हैं कि ये तुम्हें किसी भी बात का यकीन दिला देगा। तो वो कहते हैं इसके पास तो कोई कॉस्ट्यूम भी नहीं है। तो बूमरैंग कहता है क्या पता हो और ये भी इसके झूठ का पार्ट हो। तभी कोई पीछे से कहता है बट मैंने इसके बारे में कभी सुना नहीं, या तुम्हें दोस्तों की कमी हो गई है। तो ये होती है इलेक्ट्रो। तो बूमरैंग कहता है शुक्र है तुम ठीक हो। तो वो कहती है तुमने हमें उस म्यूजियम की जॉब के बाद छोड़ दिया उस फिस्क की दया पे। तो उन दोनों में बहसबाजी हो जाती है। तो वहाँ का बार कीपर कहता है तुम्हें पता है ना यहाँ के नियम, यहाँ लड़ाई नहीं होगी। तो इलेक्ट्रो पीटर को कहते हुए जाती है तुम अपना ध्यान रखना, ये धोखेबाज है।
इसने हमारी टीम को धोखा दिया था। तो पीटर कहता है, मुझे लगता है मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए। तो बूमरैंग उसे कहता है, ऐसा कुछ नहीं है, अभी वहाँ पे अनाउंसमेंट होती है कि ये स्पाइडरमैन ट्रिविया नाइट है और जो भी जीतेगा उसे कैश में इनाम मिलेगा। तो पीटर कहता है, ये कोई मजाक है क्या? तो बूमरैंग कहता है, सही तो है, हमारे पास घर ले जाने के लिए काफी पैसा होगा, उसमें से हम कुछ अगले महीने का रेंट भी दे सकते हैं। तो पीटर कहता है, मुझे पैसा तो चाहिए था, बट मुझे इन सुपर विलेंस पे दया नहीं आ सकती, तब तक तो नहीं जब तक मैंने कुछ सुना नहीं। वहाँ कुछ सुपर विलन बात कर रहे होते हैं कि हम लोगों को बंदी बनाएंगे और वहाँ से चोरी करके निकल जाएंगे, एक घंटे में हमें वो प्लान बताएगा। तो पीटर कहता है, मैंने ये सुना तो मुझे लगा कि लोग मुसीबत में हो सकते हैं, तो अगर मैं यहाँ पे रुक जाऊं तो क्या पता पहले ही मुझे कुछ इंटेल मिल जाए, मैं वहां से ऐसे कैसे जा सकता था। और हाँ, एक और चीज, उनके क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा सिंपल थे, उनके सवाल बहुत ज्यादा आसान थे। तो वो वहाँ पे स्पाइडरमैन के बारे में कुछ सवाल पूछना शुरू करते हैं, जैसे कि स्पाइडरमैन ने गैलेक्टस के किस हेरल्ड को हराया था और वो भी अपने हाथों से। तो पीटर सोचता है कि ये इतना आसान क्वेश्चन है और किसी को नहीं पता, और ये सभी खुद को स्पाइडरमैन के जानी दुश्मन कहते हैं। तो वो लोग गलत जवाब देते हैं। तो पीटर कहता है, साइड हटो, मैं बताता हूँ। तो वो कहता है, वो था फायर लॉर्ड, जो कि बिल्कुल सही जवाब होता है। तो पीटर बताता है कि उस टाइम मैंने सभी सवालों का जवाब दिया, बट मैं थोड़ा सा भावनाओं में बह गया था कि मैंने ये भी ध्यान नहीं दिया कि बूमरैंग वहाँ पे नहीं है, और मुझे ये भी नहीं पता लगा कि उसने मेरा फोन चुरा लिया है। तो बूमरैंग फोन पे बात करता है और ये फोन होता है मेयर फिस्क के ऑफिस से। तो फिस्क के आदमी कहते हैं, ये स्पेशल लाइन को सेटअप किया गया है तुमसे बात करने के लिए, हमें अपनी टर्म्स एंड कंडीशन बताओ। तो बूमरैंग कहता है, मैं तुम्हें ये क्रेडिट देना चाहूंगा कि तुमने मुझे ढूंढ लिया। तो वो उससे बताते हैं कि मेयर फिस्क ने तुम्हारे मामले में काफी सब्र किया हुआ है, हम तुम्हें पूछताछ के लिए उठा के भी ला सकते थे, बट हमने प्रोफेशनल वे चुना है। तो बूमरैंग कहता है, बैड कॉल, अगर तुमने मुझे मारने की कोशिश की होती तो तुम्हारा जो नाइस गाय है जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुझे एक हीरो बताया था और लोग इसको मानना भी स्टार्ट कर चुके हैं, तो ये गुस्से दिलाने वाला होता ना। और जैसा कि मैं देख सकता हूँ तुम इसके लिए काफी डेस्परेट हो, तो उसे बता देना कि मैंने अपनी कीमत बढ़ा दी है और वो भी दुगनी, वो तुम्हें मैं जल्दी ही कैलकुलेट करके बता दूंगा। और वो फोन को वहीं फेंक देता है। तो बूमरैंग वापस आता है, वो कहता है, मैंने क्या मिस किया? तो पीटर कहता है, खुद देख लो। तो उसने सभी सवालों के जवाब दे दिए हैं और वो इनाम जीत चुका है। उसने वहाँ एक नया रिकॉर्ड बना दिया है, सभी लोग उसके लिए तालियां बजाते हैं। यहाँ हम पहुंच चुके हैं फिस्क के ऑफिस में। वो गुस्से में कहता है, क्या कहा उसने? उसे लगता है वो मुझे चुनौती दे सकता है, उसने पहले ही मेरा टाइम वेस्ट किया है। तो वो कहता है, बाहर में सभी को बता दो कि मुझे उसका सर चाहिए, जो भी पहले लाएगा उसको इनाम मिलेगा। तो उसके ऑफिस का आदमी कहता है, बट सर आपको तो वहाँ के नियम पता है ना, बार विद नो नेम में कोई भी ऐसा नहीं करने वाला, वो ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि वहाँ के नियम है। तो फिस्क कहता है, ये सब होगा, जब उन्हें पता लगेगा कि मैंने ऑफर क्या किया है। तो हम देखते हैं कि वहाँ के सभी विलेंस को मैसेज पहुंच जाते हैं फिस्क के। तो पीटर बताता है कि आज मैंने इन बैड गाइस के साथ टाइम बिताया तो मैं ऐसा सोचने में मजबूर हो गया कि ये लोग शायद इतने भी ज्यादा खराब नहीं है। तो गाइस इसी के साथ हमारा ये पार्ट खत्म होता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए। हम भी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।